तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, जब भी हम टिकट बुक करने जाते हैं तो हमको जो है एक शब्द सुनने को मिलता है, वो है Waiting List. और जब भी हम I R C T C पर अपना टिकट बुक करते हैं तो हमको जो है डब्ल्यू एल लिखा हुआ देखने को मिलता है। तो इसका मतलब क्या होता है, Waiting List Kya Hota Hai, इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को इसी के बारे में जानकारी देने की कोशिश करूंगा। तो काफ़ी छोटा सा वीडियो है, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो है आप सभी को पसंद आएगा। अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और कुछ भी अगर आपके मन में सवाल रह जाता है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं जो है यहाँ पे बनारस सेलेक्ट कर लिया हूँ, जबलपुर, और यहाँ से जो मैं ट्रेन का टिकट चेक करता हूँ। परसों की जो है मैं यहाँ पे तारीख सेलेक्ट किया हूँ और सर्च ट्रेन पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो बनारस से जबलपुर के बीच में जितनी भी ट्रेनें चलने वाली हैं सभी का लिस्ट जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पास जो है कोच भी दिया हुआ है, ये देखिए स्लीपर कोच है, और नहीं ये जर्नल का कोच है, ये वाला स्लीपर का कोच है, ये थर्ड ए सी का कोच है। तो ये सभी कोच जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पास जो है कीमत भी लिखी हुई होती है कि कितना रुपए लगेगा जबलपुर से सॉरी बनारस से जबलपुर जाने में कितना रुपए जो है हमारा लगेगा स्लीपर में। उसी के नीचे जो है यहाँ पास डब्ल्यू एल लिखा हुआ देखने को मिलता है और इक्यानवे लिखा है यहाँ पे। तो भैया इसी को बोलते हैं Waiting List. यहाँ पे अगर आप टिकट बुक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके और वेटिंग लिस्ट में अगर आप टिकट बुक करते हैं तो आपका जो टिकट रहता है वो कंफर्म नहीं होता है, वो वेटिंग लिस्ट में चला जाता है। ठीक, मान के चलिए मैंने जो यहाँ पे टिकट बुक कर लिया और वेटिंग लिस्ट में जो है हमने टिकट ले लिया, तो उसके बाद क्या होता है, तो उसके बाद जो है होता ये है कि मैंने मैं जो है नौ फरवरी को जो है यात्रा करने वाला हूँ। नौ तारीख को जो है मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। तो नौ फरवरी को जब ट्रेन स्टेशन में पहुँचने वाली रहेगी, जहाँ से हम यात्रा प्रारंभ करने वाले हैं, तो वहाँ पे पहुँचने से पहले कुछ घंटे पहले एक चार्ट बनता है। चार्ट होता है एक प्रकार की लिस्ट, और उस चार्ट में जो है ये पता चलता है कि किन किन लोगों का जो सीट है वो कंफर्म हो गया है, किन किन लोगों का जो टिकट है वो कंफर्म हो गया। टिकट कंफर्म होने के बाद होता क्या है कि जितने लोगों का जो है टिकट कंफर्म हुआ होगा उनके मोबाइल पे जो है एक मैसेज जाएगा और उस मैसेज में ये लिखा रहता है कि आपका जो टिकट है वो कंफर्म हो गया है और आपकी सीट नंबर ये है, आपका कोच नंबर ये है। ठीक, तो वो जो है वहाँ पे जाएंगे और बैठेंगे और अपनी यात्रा कर सकते हैं। लेकिन कुछ लोगों का क्या होता है कि टिकट जो है वो कंफर्म नहीं होता। वेटिंग लिस्ट में जो है कितने लोगों का कंफर्म हो जाता है, कभी-कभी जो है सभी लोगों का कंफर्म हो जाता है और कभी-कभी जो है एक भी लोगों का कंफर्म नहीं होता।
तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि उनका ऑटोमेटिक, जिनका कंफर्म नहीं होता वेटिंग लिस्ट में टिकट, तो उनका जो है ऑटोमेटिक जो टिकट वो कैंसिल हो जाता है। और कैंसिल होने के बाद जो है उनका जो पैसा रहता है उसमें से जो है कुछ पैसा कट के उनके उन्हीं अकाउंट में वापस आ जाएगा जिस अकाउंट से जो है उन्होंने पैसा दिया होगा। ठीक, वो सात से आठ दिन लगता है और वो पैसा जो है उन्हीं के अकाउंट में वापस आ जाता है जिस अकाउंट में जो है उन्होंने पेमेंट किया होगा, जिस अकाउंट से पैसा टिकट बुक करते समय जिस अकाउंट से पैसा दिया होगा उसी अकाउंट में जो है पैसा वापस आ जाता है। तो दोस्तों यही होता है वेटिंग लिस्ट। अब जो है मैं आप सभी को ये बता देता हूँ कि डब्ल्यू एल इक्यानवे का मतलब क्या है। यहाँ पास जो है इक्यानवे लिखा है, यहाँ पास जो है डब्ल्यू एल अंठावन लिखा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, तो मान के चलिए मैंने जो है यहाँ पे क्लिक करके वेटिंग लिस्ट इक्यानवे में जो है मैंने टिकट बुक की, तो मेरा जो नंबर रहेगा वो कितना हो जाएगा, वेटिंग लिस्ट बानवे। अभी जो है इक्यानवे है, जैसे मैं बुक करूँगा तो मेरा बानवे वेटिंग लिस्ट में नंबर होगा। ठीक, तो सबसे पहले क्या होता है कि जब चार्ट बनता है, जो मैंने आपको बताया एक लिस्ट बनती है, उस लिस्ट में जो है सबसे पहले इन बयानवे सॉरी इक्यानवे लोगों का जो है टिकट कंफर्म होगा। फिर उसके बाद जो है मेरा बयानवे नंबर आएगा, तो मेरा जो है बयानवे नंबर पे जो है टिकट कंफर्म होगा। तो सबसे पहले जो है ये इक्यानवे लोगों का जो है टिकट कंफर्म होने के बाद ही जो है मेरा टिकट कंफर्म होगा। तो ये होता है भैया कुल मिलाकर वेटिंग लिस्ट। अगर आपको कंफर्म टिकट चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं कि दो महीना ढाई महीना पहले जो है आप यात्रा करने से पहले जो है दो महीना ढाई महीना पहले अगर टिकट बुक करेंगे तो यहाँ पे वेटिंग डब्ल्यू एल के जगह पे जो है ए वी एल लिखा हुआ देखने को मिलेगा और सामने जो है संख्या लिखी रहेगी कि कितना सीट जो है अवेलेबल है, आठ की दस की पंद्रह की पच्चीस, ये जो है उसके सामने जो है लिखा हुआ देखने को मिलता है। ठीक, तो अगर आपको कंफर्म सीट लेनी है तो आप जो है कुछ समय पहले जो है अपना टिकट बुक कराइए, दो महीना ढाई महीना पहले टिकट बुक करेंगे यात्रा करने से पहले, तो आपका जो टिकट होगा वो कंफर्म हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही था। उम्मीद करता हूँ वीडियो जो है आप सभी को अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा। कोई भी अगर आपके मन में सवाल है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखिए, उस पर जो है मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।